नमस्कार, Nitya Sadhna में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप जानेंगे रक्षाबंधन शुभ मुहूर्त के बारे में। वैसे ही आपको पता होगा कि भद्रा काल और राहु काल के दौरान राखी नहीं बांधी जाती है, तो इन दो तिथियों से सदा सावधान रहना चाहिए, क्योंकि शास्त्र में एक बार कहा गया था कि रावण ने भद्रा काल के दौरान अपनी बहन से राखी बंधवाया था और उसका सर्वनाश हो गया था। ये विधि सभी लोग जानते हैं। वैसे हमारे शास्त्र में इसकी कोई बहुत बड़ी जो महत्व व्याख्या कही जाए वो तो नहीं प्राप्त होती है। हाँ, एक चीज़ और हमें प्राप्त होती है कि एक बार श्री कृष्ण जी की उंगली कटने के कारण द्रौपदी ने उनकी सा, अपनी साड़ी से उनकी उंगली को बांधा था। फलस्वरूप उन्होंने चीर हरण, हरण के समय द्रौपदी की साड़ी बढ़ा करके उनकी लाज बचाई थी। तभी से ये प्रथा चलती आ रही है कि भाई बहन यानी कि बहन भाई के हाथ में राखी बांध करके उससे अपनी रक्षा का वचन लेगी। प्रायः ये त्यौहार जो है सावन मास की पूर्णिमा को मनाया जाता है। सावन पूर्णिमा का धार्मिक महत्व बहुत अधिक है। आज के दिन महादेव की पूजा की जाती है, श्री हरि विष्णु की पूजा की जाती है। तो ये सारी पूजा पाठ निपटा करके सर्वप्रथम जो है आपको श्री हरि विष्णु के चरणों में राखी बांधना है, या फिर जो आपके इष्ट देव हैं आप उनके चरणों में राखी बांधें। आप जिस भी देवता को अपना इष्ट मानती हैं यानी कि अपना सब कुछ मानती हैं, सर्वप्रथम आप उनके चरणों में राखी बांधें। राखी यदि अधिक नहीं लाई हैं तो कम से कम आप एक रक्षा सूत्र ही उनके चरणों में बांधें। बांधने से वो आपकी रक्षा करने का आपको वरदान देते हैं। तो ऐसा नियम कर लें। उसके बाद रक्षाबंधन की थाली तैयार करें। रक्षाबंधन की थाली में आरती होती है और रक्षा होता है यानी कि राखी होती है और रोली होती है और जो अक्षत का है वो होती है। तो यही सारी सामग्री होती है। को बहुत अधिक सामग्री रखने की आवश्यकता नहीं होती है। और राखी बांध करके आपको अपने भाई को मुंह मीठा कराने के लिए कुछ न कुछ मीठी वस्तु जरूर रखी जाती है। तो मीठी वस्तु में बहुत स्थानों पे घेवर इत्यादि का चलन है, लेकिन आपके यहाँ जो भी चीज़ हो, जो चीज़ें आपको अच्छी लगे, आपके भाई को अच्छी लगे, वो चीज़ आज के दिन रक्षाबंधन की थाली में ज़रूर रखना चाहिए। और यदि आप भाई हैं और आप अपनी बहन से राखी बंधवाने जा रहे हैं तो आपको एक चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, राखी बंधवाने के समय खुला हुआ सर नहीं होना चाहिए, सर को ढक करके तभी राखी बंधवाना चाहिए। और दक्षिण मुखी होकर के कभी भी ना तो बहन को राखी बांधना चाहिए ना भाई को बंधवाना चाहिए। तो दक्षिण मुखी, दक्षिण जो मुख करके काम किया जाता है तो वो बिल्कुल ही निषेध माना जाता है। दक्षिणी दिशा यमराज की दिशा मानी जाती है, तो शुभ कार्यों के लिए दिशा प्रायः वर्जित होती है। ये काम करने से आपको बचना चाहिए। दूसरी चीज़ जो कि महत्वपूर्ण है कि आप चाहे आपकी आर्थिक स्थिति कुछ भी हो, लेकिन बहन के द्वारा राखी बांधे जाने पे आपको कुछ ना कुछ उपहार देना चाहिए। कुछ उपहार जैसे कि आप कुछ पैसे भी दे सकते हैं, कुछ कपड़े, कुछ गहने, जो भी आपके श्रद्धा हो, जो भी आपका सामर्थ्य हो, उसके अनुसार कुछ ना कुछ देना चाहिए। क्योंकि दोस्तों बहन को दान देना बहुत अधिक शुभ शकुन माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि बहन बेटी हुई या बुआ हुई, इन लोगों को यदि दान किया जाता है तो हमारे धन में वृद्धि होती है। तो कभी भी खाली हाथ जो है बहन को राखी नहीं बंधवाना चाहिए। कुछ नहीं तो आप ग्यारह रुपये, इक्यावन रुपये इस तरह की पैसे ही रखें, लेकिन कुछ न कुछ शगुन रख करके ही राखी बंधवाया जाता है, इस बात का ध्यान रखें। दोस्तों, रक्षाबंधन का जो मुहूर्त है वह इस बार पूरे दिन रहेगा, यानी कि सुबह छह बजकर पंद्रह मिनट से प्रारंभ हो करके और शाम को लगभग सात बजकर कुछ मिनटों मिनटों तक ये मुहूर्त रहने वाला है। तो ये मुहूर्त जो है ग्यारह घंटे सोलह मिनट का हो रहा है, तो काफ़ी समय है, इस समय आप राखी बांध सकते हैं। रही बात भद्रा काल और राहु काल की, तो वो सब सुबह में ही समाप्त हो जा रहे हैं, छः पंद्रह से पूर्व ही भद्रा काल समाप्त हो जा रहा है। तो इस मुहूर्त में आप अपने भाई को राखी न बांधें, यानी कि ब्रह्म मुहूर्त जो कि छः पंद्रह से पूर्व का है, उस मुहूर्त में आप राखी न बांधें, क्योंकि कहा जाता है कि भद्रा काल और राहु काल ये समय जो है अशुभ होता है। भद्रा काल के दौरान यदि आप राखी बांधते हैं तो भाई बहन के रिश्ते मधुर नहीं रहते हैं और आपके जीवन में, आपके भाई के जीवन में तमाम समस्याएं आती हैं। तो ये सारी चीज़ें आप समझें और रक्षाबंधन का त्यौहार बड़े प्रेम और प्यार से मनाएं, क्योंकि भाई बहन का त्यौहार है, काफ़ी प्रेम और सौहार्द का त्यौहार है। तो उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको बहुत पसंद आएगी। मिलती हूँ इसी तरह के वीडियो के साथ। धन्यवाद।